Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम NCERT Solutions डिस्कस करने वाले हैं। किस चैप्टर के? तो जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे हम पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं। class 7th Geography का चैप्टर, चैप्टर है Human Environment Interactions. और अब इस बार मैंने ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल लिखा नहीं है इंटेंशनली, क्योंकि अब आपको भी याद हो गया है, मुझे भी याद हो गया कि हाँ, हम Human Environment Interactions को अगर पढ़ रहे हैं तो हम ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं। फाइन। अब देखिए क्या है, तो चैप्टर तो कंप्लीट हो गया। अब एनसीईआरटी क्वेश्चंस आपके पास भी है, मेरे पास भी है, आपके पास आंसर्स नहीं है, मेरे पास आंसर्स भी है, मजेदार बात। तो अब उन, उन सारे सॉल्यूशंस को, उन सारे आंसर्स को हम डिस्कस करने वाले हैं। फाइन। देखिए क्या है, आंसर the following questions पे पहले आते हैं। छोटे छोटे से सुंदर सुंदर से आंसर हैं, याद करने में भी दिक्कत नहीं होती है। तो name the continent in which Amazon basin is located. तो the continent in which Amazon basin is located is known as South America. South America ऊपर नॉर्थ अमेरिका है, तो साउथ अमेरिका हो गया ये। अगला क्या है, what are the crops grown by the people of the Amazon basin. Amazon basin के जो लोग हैं उनके द्वारा कौन सी क्रॉप्स ग्रो की जाती है? तो आ, टापियोका, ठीक है, pineapple, sweet potato, coffee, maize, cocoa जैसे ये सब क्या है, कैश क्रॉप है। Are the crops grown by people of the Amazon basin, ये मैंने आपको बता दिया। क्लियर है। आगे क्या है, name the birds that you are likely to find in rain forest of Amazon. Amazon rain forest में आपको कौन से बर्ड्स मिल सकते हैं वो पूछा है। ये सारी चीजों को वन मार्क्स में भी पूछी जा सकती है और इस तरह से डायरेक्ट क्वेश्चन में भी। डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको, अ, वन वर्ड में आंसर देना है, एक स्टेटमेंट में देना है आंसर, वैसे दे सकते हो आप। तो टोकेंस एंड हमिंग बर्ड, ठीक है, और फिर बर्ड्स, बर्ड ऑफ पैराडाइज, ये सब भी लिख सकते हो आप। तो toucans and hummingbirds are found in the rain forest of Amazon. तो अमेज़न के रेन फॉरेस्ट में ये वाले पक्षी पाए जाते हैं। What are the major cities located on the river Ganga? Uh, तो what are the major cities? अब आपको देखो सिटीज तो हजारों सिटीज लोकेटेड है, आपको मेजर सिटीज बताना है जो आपकी बुक में दिए कौन कौन सी, जैसे इलाहाबाद है, कानपुर है, वाराणसी है, लखनऊ है, पटना है, कोलकाता है। तो ये सारी रिवर्स जो है, ये सारी सिटीज जो है, तो ये गंगा रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है। तो यहाँ पे क्या है, गंगा के घाट हैं, आरतियां होती है, वो सारी चीजें आपने वीडियोस में, मूवीज में देखा होगा। और उसी के साथ साथ में इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ये जो सारी सिटीज मैंने बताई आपको, तो ये एंशिएंट सिटी है। एंशिएंट सिटीज मतलब एंशिएंट में ऐसा नहीं कि बहुत पुरानी, लेकिन फिर भी क्या है, रिलेटिवली बहुत पुरानी सिटीज हैं जो, जो क्या है रिवर के आजू बाजू डेवलप हो गई है, सिविलाइजेशन यहां से स्टार्ट हुआ। ठीक है। अब देखिए क्या है, where is one horned rhinoceros found. एक सिंग वाला राइनोसोरस कहां पाया जाता है? तो the one horned rhinoceros Is found, ठीक है, is found in Brahmaputra plain. Brahmaputra plain में भी कहां पे? काजीरंगा नेशनल पार्क, ध्यान है आपको मैंने बताया था, तो काजीरंगा नेशनल पार्क में वन हॉर्न राइनोसोरस पाया जाता है। ये तो क्वेश्चन आंसर्स हो गए। अगला क्या है? Tick the correct answer, MCQ है, मजेदार चीज होती है। इसमें क्या होता है कि आपको पता है कि ये चार में से ही एक आंसर है, ठीक है, और यहाँ तो तीन ही दिए हैं, तो भैया 33% प्रोबेबिलिटी है आपका आंसर सही जाने की। मैं क्वेश्चन बोलूंगा, आपको भी क्या करना है, मन में आंसर सोचना है। मन में आंसर सोच लोगे, टेलीपैथी के थ्रू हम कनेक्ट हो जाएंगे, मैं समझ जाऊंगा कि आपने सही आंसर दिया है। क्लियर? चलो तो अब आप भी सोचना मन में। Toucans are a type of, ये तो अभी पढ़ा है, बर्ड्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, क्रॉप्स होती हैं। क्रॉप्स होती है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। तो राइट आंसर इज बर्ड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? Manioc is a staple food of, manioc कहां का स्टेपल फूड है? एक और हिंट देता हूं, चलो, कसावास भी कहा जाता है इसे। कहां कहा जाता है? गंगा बेसिन में, अफ्रीका में या फिर अमेज़न में। सोचो जरा, हमने अफ्रीका तो पढ़ा ही नहीं है, तो ये तो देखो हमेशा जरूरी नहीं कि सही आंसर पता हो आपको, ये अगर पता है कि क्या गलत है तो भी काम बन जाएगा। अफ्रीका तो पढ़ा ही नहीं हमने, चलो हटाओ, ठीक है। गंगा बेसिन बचा और अमेज़न बचा है, right answer is Amazon. Clear? आगे क्या है? Kolkata is located on the river, Kolkata किस रिवर पर लोकेटेड है? ठीक है, तो रिवर है जैसे orange river, Hooghly river, Bhagirathi river. तो अब यहां पे आपको ध्यान रखना है, कोलकाता जो है वो हुगली रिवर पे सिचुएटेड है, ठीक है, गंगा रिवर की ट्रिब्यूटरी, तो हुगली रिवर पे वो लोकेटेड है, डिस्ट्रीब्यूटरी सॉरी। फिर आगे क्या है? Deodars and firs are a type of, ये जो पेड़ है, ठीक है, ये पेड़ किस तरह के पेड़ हैं? डेसिडियस ट्री है, श्रब्स हैं या फिर कोनिफेरस ट्री है, ये आपको बताना है। तो ये कोनिफेरस ट्री है, मैंने बताया था आपको, जैसे जैसे आप हाइट पे जाते जाओगे तो पहाड़ों पे जिस तरह का वेजिटेशन देखने को मिलता है वो क्या होता है? कोनिफेरस होता है ऐसे, ठीक है, पहाड़ों पे पहाड़ों की तरह पेड़ पाए जाते हैं। क्लियर? ये कोनिफेरस ट्री जो है, तो देवदार, फिर ये सारे पेड़ पाए जाते हैं हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, इन एरियाज में। These trees are coniferous trees. अब Bengal tiger is found in, Bengal tiger कहां मिलते हैं ये बताओ जरा। माउंटेन्स में मिलते हैं, डेल्टा एरिया में मिलते हैं कि अमेज़न में? देखो मैंने आपको बताया था कि गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन जो है, तो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन जो है वो डेल्टा बनाता है, ठीक है। डेल्टा बनाता मतलब क्या होता है कि आ, ये नदियां हैं दोनों दो, दोनों नदियां समुद्र में मिलने वाली, तो समुद्र में मिलने से पहले इस तरह से क्या करती है, अपनी ब्रांचेस को फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में क्या कर देती है, स्प्रेड कर देती है। पर ये आपको पहले भी बताया, इस चैप्टर में भी बताया, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये डेल्टा जो है यहाँ पे सुंदरबन डेल्टा बनता है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा बनता है सुंदरबन डेल्टा, और इस डेल्टा में पाया जाता है बंगाल टाइगर, ठीक है। तो बंगाल टाइगर के लिए सही आंसर हो जाएगा डेल्टा एरिया। क्लियर है? So this was all about tick the correct answer. हो गया टिक दी करेक्ट आंसर। आशा करता हूं कि आप सभी लोगों ने भी सही आंसर लगाए होंगे, ठीक है। आगे क्या है, मैच दी फॉलोइंग आ गए। अब मैच दी फॉलोइंग में आपके पास में देखो कितने क्वेश्चन है, पांच। चलो ठीक है, इधर ऑप्शन कितने हैं, सात। दो ऑप्शन क्या है, किसी काम के नहीं है। चलो देखते हैं दो क्वेश्चन, मतलब ये दो आंसर आपको ब्लफ करने के लिए कि आप कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। लेकिन ट्रिक क्या है हमारी कि हम सबसे पहले इधर सारी चीजें पढ़ लेंगे। कॉटन टेक्सटाइल है, ठीक है, मलोका है, पिराना है, सिल्कवॉर्म है और काजीरंगा है, ठीक है। अब अगला क्या है, अब अगला अगर देखें हम तो इधर सारे आंसर देख लो। अमेज़न है, ओ सॉरी आसाम है, टेरेस फार्मिंग है, सेरिकल्चर है, स्लैंटिंग रूफ है, गंगा प्लेन है और क्या है, वाराणसी और फिश है, ये सारी चीजें हैं। अब आंसर देख लिए, क्वेश्चन देख लिए हमने, अब जरा मिलाना चालू करते हैं। चलो, जैसे आपको पिराना सबसे पहले समझ आ गया फिश, ये क्योंकि बहुत डरावनी सी दिखाई भी थी मैंने आपको, फ्लैश ईटिंग फिश है, कहाँ पाई जाती है बताएंगे आप कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो पिराना हमने फिश में लगा दिया। सिल्क वॉर्म, अब अब सिल्क वॉर्म जो है तो सिल्क वॉर्म कहाँ पाया जाता है भाई, ये आंसर से जोड़ो जरा। तो सिल्क वॉर्म आसाम में भी मिल सकता है, तो वाराणसी में भी मिलता है, गंगा प्लेन में भी मिल सकता है। लेकिन हमें यह बताना है कि सिल्क वॉर्म के लिए बेस्ट सूटेबल आंसर क्या है, सेरिकल्चर। जब आप सिल्क वॉर्म को पालते हो ना तो rearing of silk worm is known as sericulture. जैसे एग्रीकल्चर होता है तो वैसे आप जब सिल्क बनाते हो तो वो सेरिकल्चर कहलाता है। क्लियर है? अब देखो अगला क्या है, काजीरंगा है। तो आपको पता है कि काजीरंगा तो ब्रह्मपुत्रा प्लेन में है, आसाम में है, ठीक है। अभी पढ़ा था हमने, वहां पे वन हॉर्न्ड राइनोसोरस पाए जाते हैं, तो काजीरंगा हो गया आसाम का। अब बचे दो हैं, मलोका। मलोका मैंने आपको बताया था कुछ अगर ध्यान हो तो, ठीक है। अमेज़न बेसिन में जो घर होते हैं तो वो घर किस तरह के होते हैं, स्लैंटिंग रूफ्स वाले, तो उन्हें क्या कहा जाता है, अपार्टमेंट जो होते हैं मलोका कहा जाता है। अब बचा है कॉटन टेक्सटाइल, ऑप्शन है टेरेस फार्मिंग, काट दो बिल्कुल। टेरेस फार्मिंग में तो हम देखते हैं कि पहाड़ों को काट के पानी को स्टोर करने के लिए बनाया जाता है, तो टेरेस फार्मिंग तो नहीं है। अब बचा क्या, गंगा प्लेन और वाराणसी। तो कॉटन टेक्सटाइल जो है, तो पुरानी सिटीज जो है वाराणसी जैसी, ये सिटीज जब डेवलप हुई है ना, तो यहाँ पे बहुत सारी कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज या फिर लोगों ने अपने घर में बैठ के वीविंग सीख ली, ये डेवलप हुआ था। तो ये सही आंसर है। कॉटन टेक्सटाइल का वाराणसी हो गया, मलोका का हो गया स्लैंटिंग रूफ, पिराना का हो गया फिश, सिल्कवॉर्म का हो गया सेरिकल्चर, काजीरंगा का हो गया आसाम। अभी आप एक चीज सोच रहे होंगे सर आपने कॉटन टेक्सटाइल फर्स्ट पे था, सबसे लास्ट में क्यों लगाया? देखो कभी-कभी गेस वर्क बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं आपको सिखाना चाह रहा हूं कि आपको जरूरी नहीं कि जो सही आंसर है वही पता हो, आप एलिमिनेट करो, एक बोलते हैं ना कि समझदारी भरा गेस करो, तो उससे क्या होगा, उससे आप पहुंच जाओगे नियरेस्ट आंसर तक। तो ये तरीका देखो, कभी भी क्वेश्चन देख के घबराना नहीं है, आधा काम आपका वहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आप क्वेश्चन देख के घबराते नहीं हो तो आप मानो कि आप आधा काम तो कर गए हो, आधे नंबर तो आपके पक्के हो गए हैं, क्योंकि आप फेस करते हो। और कॉन्फिडेंस इज एवरीथिंग। अगर आप कॉन्फिडेंटली फेस करोगे, बिलीव मी, ठीक है, कॉन्फिडेंटली अगर फेस करोगे तो आपसे हर प्रश्न बनेगा, ठीक है, हर क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हो। आया समझ में? चलो तो अब हमारा चैप्टर जो है पूरी तरह से कंप्लीट हुआ है, इसे हम देते हैं एक पूर्ण आहुति। पूर्ण आहुति देने से पहले अभी दो क्वेश्चन बच गए हैं लेकिन क्लियर, तो फिर देते हैं पूर्ण आहुति। रुको, तो the rain forest are depleting, give reasons. आपको रीजन देना है कि रेन फॉरेस्ट फॉरेस्ट जो रेन फॉरेस्ट एरिया है तो वो क्यों डिप्लीट हो रहा है, क्यों खत्म होते चले जा रहा है। आंसर क्या लिखेंगे हम, तो the rain forest are depleting because of developmental activities which destroyed the biological diversity of rainforest through deforestation and hunting. अब क्या हो रहा है कि जैसे हमने देखा रेन फॉरेस्ट अमेज़न बेसिन हो गया, अमेज़न अमेज़न बेसिन में क्या हो रहा है, सब कुछ डिप्लीट होते जा रहा है, खत्म होते जा रहा है। क्यों खत्म हो रहा है, कौन ले जा रहा है वहां से? तो खत्म होने के पीछे जो कारण है ना, वो कारण क्या है कि डेवलपमेंटल एक्टिविटीज, जैसे जैसे डेवलपमेंट फैलते जा रहा है, बढ़ते जा रही है सिटीज वगैरह सब कुछ, तो जब सब कुछ बढ़ रहा है ना, तो उस बढ़ते डेवलपमेंट के चलते क्या हो रहा है, पेड़ काटे जा रहे हैं, हम हंटिंग कर रहे हैं, हम जानवरों को मार रहे हैं, हम हमारे शौक को पूरा कर रहे हैं, लेकिन किसी के परिवार को खत्म कर दे रहे हैं, उनका भी परिवार है, ठीक है, शेर है, शेरनी है, उनके बच्चे हैं, सारी चीजें। तो अब क्या हो रहा है कि डेवलपमेंटल एक्टिविटीज के चलते कहीं ना कहीं रेन फॉरेस्ट जो है, रेन फॉरेस्ट का जो वेजिटेशन है, जो वहाँ की वाइल्ड लाइफ है, वहाँ का जो कल्चर है, ट्राइब्स को आप बाहर भगा दे रहे हो, ठीक है, किसी दिन आ गए ना घर पे तो सोच लेना फिर। तो इस तरह से क्या है कि ये प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, तो दी रेन फॉरेस्ट आर डिप्लीटिंग. आगे समझ में, फाइन। आगे देखो क्या है, paddy. Paddy is grown in the Ganga Brahmaputra plains. Paddy जो है वो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स में ग्रो की जाती है। अब इसका आपको रीजन देना है। रीजन क्या है भैया, पैडी को पानी लगता है, फर्टाइल सॉइल लगती है, दोनों मिल जाती गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन में, बस वही लिखना है आपको, ठीक है। तो the Ganga Brahmaputra plain is best suited for paddy cultivation because it requires sufficient water and fertile soil add कर लो, ठीक है, and fertile soil, and this region fulfil this condition. तो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन जो है वहां पे फर्टाइल सॉइल भी है और सफिशिएंट रेनफॉल भी है, पानी भी है, नदी भी है, सारी चीजें हैं। तो इसके चलते क्या है, ये सारी सिचुएशन गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन में फुलफिल होती है। और पैडी को भी, पैडी मतलब राइस, राइस को भी यही कंडीशन चाहिए रहती है, तो राइस यहाँ पे खूब आसानी से ग्रो की जा सकती है। आगे समझ में, so this was all about, सारे NCERT Solutions जो है हमने डिस्कस कर लिए, जीत गए हम, ठीक है। तो सारे NCERT Solutions हमने डिस्कस कर लिए, क्वेश्चन आंसर्स हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, कंप्लीट होते हैं, क्लियर। अब जब क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो गए तो क्या करना है, अब देना है हमें पूर्ण आहुति स्वाहा। तो ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हुआ, थ्योरी पार्ट पे भी, क्वेश्चन आंसर्स वाले पार्ट पे भी। I wish you enjoyed the chapter, ठीक है। सारी चीजें आपको समझ में आई है बेहतर तरह से, नहीं समझ आई है तो क्वेश्चन आप डाल सकते हैं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि magnet brains पे आप जो पढ़ते आ रहे हैं ना, तो सारी क्लासेस क्लास फोर से क्लास ट्वेल्थ इसी तरह से आप पढ़ सकते हैं, अपने जूनियर सीनियर्स को बताइएगा जरूर। फाइन, अब Next Video लेक्चर में एक नए चैप्टर के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.